डाइरिया एक ऐसी वीमारी है जो कभी भी किसी को भी हो सकती है कई बार इसकी बज़े से व्यक्ति की हालत इतनी खराब हो जाती है कि फिर उसे अस्पताल लही ले जाना पड़ता है डाइरिया से इंसान का स्वास्त कमजोर होता है डैरिया होने पर हमें कई दरीके की दबाईयां लेते हैं ताकि हमें इस से आराम मिल सके लेकिन आप ये शायद नहीं जानते होंगे कि डैरिया को रोकने के लिए घरेलू उपाई भी हैं जो इस समस्या से निजात दिलाने में बेहत ही कारगर सावित होते हैं तो चलिए जानते हैं डैरिया होने के कारण और घरेलूप चार के बारे में उस्तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए साथी वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए सबसे पहले यह जाना जरूरी है कि डैरिया आकिर है क्या दरसल जब गुदा मार्ग से मल पानी के रूप में ज़्यादा भार भार निकलता है तो इसे ही डैरिया कहा जाता है हमारे शरीर में मौजूद दोश, बाद, पेट, कफ में मुखे रूप से बाद, दोश, असुंतुलित हो जाता है, जिससे शरीर की पाचन किरिया कमजोर हो जाती है, ऐसे में जो खाना हम खाते हैं वो पच नहीं पाता, और फिर बिना पचा हुआ खाना ही पतला होकर मल के रा कारण क्या है डाइरिया के, डाइरिया के कारणों की बात करें तो डाइरिया कई कारणों की बज़े से होता है, अगर रात का बचा हुआ बासी खाना खाते हैं तो डाइरिया हो सकता है, बाहर का खाना जंग फूर्ड, पीजा, समोसे, जलेवी, पीजा, आदी खाने से भी पेट खराब हो सकता है। ज़्यादा तला हुआ खाने से या फिर दूशित पानी पीने से भी डैरिया की समस्या हो सकती है। उल्टियां भी आने लगती है। तरसल डैरिया की बज़े से पेट में गैस भी बनती है। जो उल्टी आने का एक अन्य कारण भी होता है। आजवाइन भी डैरिया रोकने में काफी मददकार होती है। आजवाइन को उमे रखकर उन्य को पानी के साथ खा सकते हैं। लेकिन बस ध्यान रखें कि आजवाइन को चवाना नहीं है। सीधा निगर लें। इसके अलावा सुका धनिया भी डैरिया को दूर कर सकता है। एक